हेलो स्टूदेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 4.4 एक्सरसाइज 4.4 में क्या दिया हुए हैं अगर रियल रूट एक्जिस्ट करता है तो फाइंड करेंगे देखो फस्ट है 2x स्केर माइनस 3x प्लस 5 is equal to 0 कोई भी quadratic equation दी होते है आपको ax स्केर प्लस bx प्लस c और discriminant होता है उसका b स्केर माइनस 4ac discriminant क्या होता है b स्केर माइनस 4ac फिर हमारे पास condition आती है तीन हमारे पास nature के लिए तीन condition है b स्केर माइनस 4ac अगर greater than 0 होगा तो 2 distinct है real root तो हमारे पास कोई भी 2 real root मिलेंगे अगर b स्केर माइनस 4ac is equal to 0 होगा तो हमारे पास 2 equal real root तो हमारे पास 2 equal real root मिलेंगे अगर b स्केर माइनस 4ac less than 0 होगा it means negative होगा तो कोई भी real root नहीं exist करेगा अब हम देखते हैं कैसे 2x स्केर माइनस 3x plus 5 is equal to 0 a की value क्या आपके पास 2 b की value माइनस 3 and c की value 5 अब डिस्क्रिमिनेंट क्या है b स्केर माइनस 4ac apply करेंगे इसके अंदर b क्या है माइनस 3 का स्केर माइनस 4 और a की value 2 और c की value 5 माइनस 3 का स्केर 9 माइनस 4 2 जा 8, 8 5 जा 40 9 माइनस 40 क्या आएगा माइनस 31 और अब भी मैंने बताया था जब b स्केर माइनस 4ac less than 0 आजेगा 0 से छोटा means negative आएगा तो क्या बोल देंगे no real root तो b स्केर माइनस 4ac less than 0 है so the no real root is possible तो इसका कोई भी real root possible नहीं है next है 3x स्केर माइनस 4 रूट 3x plus 4 is equal to 0 a की value क्या हैगी 3 b हमारे पास क्या है माइनस 4 रूट 3 और c क्या है 4 discriminate क्या है b स्केर माइनस 4ac b की value पुट करेंगी minus 4 root 3 का स्केर minus 4 a की value 3 और c की value 4 minus का स्केर क्या होजेगा plus 4 का स्केर 16 और root 3 का स्केर 3 16 3 जा 48 minus 4 4 जा 16 3 जा 48 48 से 48 cancel होजेगा क्या आएगा 0 अगर हमारे पास 0 आया है तो b स्केर minus 4ac is equal to 0 तो क्या बोलनेंगे हम 2 real root 2 हमारे पास real root है अब real root exist करता है तो real root find करेंगी so real root exist for this equation they are equal to each other तो दोनों equal होगे कैसे अब देखो हमारे पास जो method था वो क्या था root निकालने के लिए क्या method था आपके पास है minus b plus minus b square minus 4ac divided by 2a ये मार पास पूरा का पूरा क्या हो गया 0 तो ये क्या आजेगा equal to minus और b की value क्या है minus 4 root 3 by 2 और a की value क्या है 3 minus minus plus होजेगा 4 root 3 और 2 और 3 2 to जा 4 root 3 से यह cancel होजेगा 2 by root 3 अब हमारे पास 2 आएंगे क्योंकि real root 2 बता रखेगे x की value 2 है तो real root b 2 आएंगे हमारे पास 2 by root 3 2 by root 3 अब हमने पढ़ा था कि is equal to 0 है तो दोनों कैसे आएंगे equal आएंगे third है हमारे पास 2 x square minus 6 x plus 3 is equal to 0 a is equal to क्या आएगा 2 b is equal to minus 6 c is equal to 3 d is equal to b square minus 4 a c होजेगा अब हमारे पास b की value क्या minus 6 का square minus 4 और a की value 3 और c की value 3 और a की value 2 तो क्या आजेगा minus 6 का square 36 4 3 जा 12 12 2 जा 24 36 में से 24 को करेंगे क्या आएगा 12 अब b square minus 4 a c क्या आगया greater than 0 0 से बढ़ा है तो हम क्या बोल देंगे distinct real root तो इसके कोई ना कोई real root है अब हम apply करेंगे formula के अंदर क्या आजेगा b की value क्या है minus minus 6 plus minus b square minus 6 का square minus 4 a की value 3 है हमारे पास और b की value 2 c की value by 2 और a की value क्या है 2 क्या आजेगा minus plus का 6 होजेगा plus minus 6 का square 36 minus 24 by 4 6 plus minus root 12 by 4 अब root 12 को ब्रेक कर सकते हैं root 12 को क्या लिग सकते हैं 4 multiply 3 4 क्या होता है 2 का square तो इसको बार ले आएगे 2 हो जाएगा 6 plus minus 2 root 3 by 4 दोनों में से 2 common ले लिया 3 plus minus root 3 by 2 2 से 2 cancel कर दिया अब plus minus है तो एक बार इसको plus में लिख देंगे एक बार इसको minus में लिख देंगे यह मार पास 2 real root आ जाएंगे next है question number second find the value of k for each other following quadratic equation so that they have 2 equal roots आपको condition दे रहेंगे 2 equal roots हैं 2 equal roots हैं तो हमारे पास b square minus 4a से 0 आएगा तब हमें k की value find करेंगे a is equal to क्या है 2 b is equal to k और c is equal to 3 d हमारे पास क्या आजेगा b square minus 4a से is equal to 0 क्योंकि equal root के लिए क्या condition होती है कि is equal to 0 आएगा अब b हमारे पास क्या था k square minus 4a की value 2 है और c की value 3 is equal to 0 k square minus 4 3 जा 12 24 is equal to 0 k square is equal to 24 k is equal to plus minus square को उधर लेके गए root हो जाएगा plus minus 24 k is equal to plus minus 6 multiply 4 कर दिया 24 को break 4 क्या लिख सकते है 2 का square तो क्या आजेगा 2 भार आजेगा k is equal to plus minus 2 root 6 next है हमारे पास second kx x minus 2 plus 6 is equal to 0 अब multiply करेंगे kx square minus 2k x plus 6 is equal to 0 a की value क्या आजेगी kb की value minus 2k और c की value 6 b square minus 4s is equal to 0 b हमारे पास क्या minus 2k का square minus 4 और k multiply 6 is equal to 0 ये क्या आजेगा 4k square minus 6 for 24 k is equal to 0 common क्या आजेगा 4k into k minus 6 is equal to 0 इसको 0 के equal रखेंगे और इसको भी 0 के equal k की value एक तो 0 आजेगे k की value 6 आजेगे नेक्स्ट है question number 3 question number 3 क्या है if it is it possible to design a rectangular mango grow whose length is twice its breath क्या ये पोसिबल है कि एक rectangle mango grow के लिए एक rectangle shape का हमें arm के जो बाग है वो लगाने के लिए एक rectangle shape का पाग की ज़रूरत है जिसकी length is twice its breath उसकी length उसकी breath से twice है and the area is 800 meter square उसका area है 800 meter square if so अगर है तो find its length and breath अगर ये possible है तो उसकी length और breath है find करेंगे let's take breath of mango क्या है हमने जो mango के grow के है मार पास उसकी breath हमने क्या मान ली mango grow एक्स length क्या हो जाएगी उसका twice है तो क्या हो जाएगी 2x area कैसे निकालते length multiply breath 2x multiply x is equal to 2x square और given में क्या है area आपको 800 तो 2x square is equal to 800 x square is equal to 800 by 2 2 से cancel कर देंगे क्या आजेगा 400 x square minus 400 is equal to 0 अब हमारे पास क्या आजेगा ax square plus bx plus c is equal to 0 a की value 1 है b की value 0 c की value 400 c की value हमारे पास minus 400 है d निकालेंगे 20 square minus 4ac is equal to 0 का square minus 4 a की value 1 और c की value minus 400 0 हा square है 0 रहेगा minus minus plus हो जागा 4 4 जाँ 1600 तो हमारे पास 20 square minus 4ac है वो क्या है greater than है 0 आएगा the equation will have real root it means equation के real root है length cannot be negative और length कभी भी negative नहीं हो सकती इसलिए हम क्या बोल देंगे कि इसके क्या है real root है real root है तो हम कैसे निकाल लेंगे breath हमारे पास क्या थी x x हमारे पास यहां से क्या आजएगा इसको हम solve करेंगे तो हमारे पास क्या आजएगा d is equal to यह आगे हमारे पास b square minus 4ac is equal to हम इसके factor बनाएंगे x square minus 400 is equal to 0 x square is equal to 400 और x square is equal to इसको क्या लिखेंगे 20 का square square से square cancel और negative लें नहीं सकते इसलिए हमने direct positively x की value क्या है 20 x हमारे पास क्या है breath breath क्या आजएगी आपके पास 20 meter length हमारे पास क्या आजएगी 2x था 20 multiply 222 जा 40 क्या आजएगी 40 meter next है question number 4 if is the following situation possible आप से बोल रखा है कि क्या ही situation possible है if so अगर possible है determine their present is on के present is find करेंगे condition क्या है the sum of the age of two friends is 20 years दो friends की age का sum 20 years है 4 years है गो 4 साल पहले the product of their is in years was 48 उन दोनों की age की product 48 years थी आप देखते हैं condition क्या है let the age of one friend एक friend की हमने क्या मान ली x है दोनों की age का total था हमारे पास 20 तो second की हम कैसे निकाल लेंगे let the age of other friend दूसरे friend की क्या आजेगे 20 में से minus कर देंगे 20 minus x years है अब 4 साल पहले पूछ रखका है तो 4 years है गो first friend is क्या आजेगे x minus 4 4 years है other friend is दूसरे friend की is क्या आजेगे 20 minus x था और उसमें से minus 4 कर देंगे 20 में से 4 जाएगा 16 minus x है अब बोल रखका 4 साल पह लिजों की इस थी उसकी product 48 है तो क्या आजेगा x minus 4 into 16 minus x is equal to 48 multiply करेंगे 16 x x के और x की minus x के minus 16 4 जाए 64 minus minus plus हो जाएगा 4 x is equal to 48 इदर आजेगा 16 x minus x के plus 4 x यह हमारे पास plus 4 x है minus 48 इदर से लेकिया minus 48 minus 64 is equal to 0 अब आए minus x के 16 और 4 20 x minus दोनों के add कर देंगे 112 is equal to 0 minus कॉमन लेंगे तो सभी के sign change हो जाएगे x के जो plus था वो minus होगा जो minus था वो plus हो जाएगा अब a is equal to 1 आजेगा b is equal to minus 20 और c is equal to 100 a 12 आजेगा तो d हमारे पास क्या आजेगा b square minus 4 a c b हमारे पास क्या है minus 20 का square minus 4 a की value 1 और c की value 112 20 का square 400 minus इनके multiply के आजेगे 448 तो क्या आजेगा minus 48 it means b square minus 4 a c क्या है less than 0 है less than 0 आगया तो कोई भी real route exist नहीं करेंगा no real route is a possible so situation is a not possible अगर इसका कोई भी real route possible नहीं है तो situation भी possible नहीं है next है हमारे पास last question है question number 5 is it possible to design a rectangular park एक rectangular park को design करना है of perimeter उसका perimeter 80 meter and area 400 meter square आपको perimeter दे रखा है और area दे रखा है find its length and breath length of park हमने क्या मान लिया x और breath हमने क्या मान लिया दोनों को अलग अलग लेके चले length x है और breath है y perimeter का formula क्या होता 2 into x length plus breath 2 into x plus y is equal to 80 x plus y is equal to 40 क्योंकि 2 को इदर लेका divide में क्या आजेगा 40 y की value हमने निकाल ली 40 minus x यह आपके पास आया फिर area हमार पास क्या होता है length multiply breath length क्या है x और breath हमार पास क्या है y की value क्या है 40 minus x is equal to कितना दे रखा area 400 अब multiply करेंगे 40 x minus x square और इदर लेका हैंगे minus 400 is equal to 0 minus common लेल लेंगे तो क्या आजेगा plus x square minus 40 x और plus 40 is equal to 0 a is equal to 1 b is equal to minus 40 और c is equal to 400 आजेगा apply करेंगे तो क्या आजेगा d is equal to b square minus 4ac b यहमार पास क्या minus 40 का square minus 4 a की value 1 और c की value 400 minus 40 का square 1600 minus 4 for just 1600 cancel होके क्या आएगा 0 d square minus 4ac क्या आएगा 0 it means 2 real root आएगे और दोनों हमारे पास कैसे आएगे equal आएगे if this equation has equal roots hence situation is possible तो x क्या आजेगा minus b by क्योंकि हमारे पास condition क्या होती minus b plus minus b square minus 4ac by 2 a यह हमारे पास पूरा 0 होगया तो क्या आएगा minus b by 2 a x is equal to minus b क्या है हमारे पास minus 40 और by 2 और a हमारे पास क्या है 1 अब minus से minus cancel होजेगा 40 by 2 2 से cancel होके क्या आएगा 2 तो क्या आजेगा आपके पास 20 आजेगा अब x की value हमारे पास क्या आए 20 therefore length of the park पार्क की length क्या आगई 20 आगई breath क्या आजेगी 40 minus x आजेगी क्योंकि total हमारे पास क्या थी कि y में से मने minus कर रखा था y की value निकाल रखी थी 40 minus x तो y क्या आजेगा 40 minus x और x की value क्या है 20 40 minus 20 is equal to 20 meter ये थी आपके exercise 4.4 और chapter खतम ओके थैंक यू